नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, दोनों सदनों की कार्रवाई चल रही है और दोनों ही सदनों में जबरदस्त हंगामा हो रहा है। कल जिस तरह से राहुल गांधी ने मोदी सरकार पर बड़े-बड़े आरोप लगाए बिना तथ्यों के को देखते हुए, उसको लेकर आज बीजेपी जबरदस्त हमलावर है। बिना तथ्यों के आरोप लगाने को लेकर राहुल गांधी पे कार्रवाई की भी मांग की जा रही है। आज एक बार फिर से mallikarjun kharge ने बीजेपी को जमकर घेरा, जेपीसी की मांग भी कर रहे हैं। तो संसद से क्या कुछ बड़ी खबर आ रही है, बड़ी अपडेट के साथ मेरे साथ न्यूज़ रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. क्या कुछ चल रहा है संसद के अंदर,
देखिए, ऐसा लग रहा है कि राहुल गांधी ने कांग्रेस को संसद के अंदर फंसा के ये खुद भाग गए। आज इनको आना चाहिए था, आज वो नजर नहीं आ रहे हैं।
कहाँ गए आज नजर नहीं आ रहे हैं।
कल रात कुछ ज्यादा कुछ खा पी लिया होगा, उस वजह से लगता है कि थोड़ा सा हैंगओवर की वजह से वो नहीं नजर आ रहे हैं। लेकिन कांग्रेस पार्टी को डुबाने का इन्होंने पूरा जो है वो काम कर दिया। क्या हुआ है, दो तीन चीजें। एक, आज वही सारी बातें Kharge साहब बोल रहे थे RajyaSabha के अंदर, लेकिन उनसे जब कहा गया कि जो आप आरोप लगा रहे हो उसको सब्सटेंशिएट कीजिए, तो वो पीछे हट गए, क्योंकि इनके पास कोई सच, कोई सबूत, कोई साक्ष्य, कोई दस्तावेज नहीं है। लेकिन इससे बड़ी बड़ी बात कि जिस वजह से राहुल गांधी पार्लियामेंट से भाग गए, वो गायब हैं, वो ये कि कल उन्होंने बहुत ताल ठोक के ये कहा कि हर जगह अडानी को आप डाल देते हो, और मुंबई का एक केस इन्होंने बताया कि किस तरीके से मुंबई के एयरपोर्ट को आपने जेवीके ग्रुप से छीन के उसको प्रताड़ित करके, उसके ऊपर दबाव डाल करके, ईडी सीबीआई लगा करके आपने प्रेशराइज किया जीवीके ग्रुप को कि वो अडानी को अपना एयरपोर्ट सौंप दे, बेच के वहां से चला जाए। अब इतना बड़ा झूठ क्या लगा राहुल गांधी को कि सच्चाई सामने नहीं आएगी? जीवीके ग्रुप की तरफ से बाकायदा स्टेटमेंट दिया गया। क्या दिया गया? उन्होंने कहा कि हमारे ऊपर कोई किसी चीज की दबाव नहीं थी, ना अडानी की तरफ से, ना ही सरकार की तरफ से, ना ही कोई नेता, कोई पुलिस, किसी की तरफ से कोई भी दबाव हमें बेचने की नहीं थी। ये जो हमने फैसला लिया क्योंकि हम घाटे में चल रहे थे। उन्होंने ये कहा कि ये प्योर बिजनेस डिसीजन था, वो इसलिए था क्योंकि हम लोगों ने लिया तो था, लेकिन हुआ ये कि कोविड की वजह से एयरपोर्ट्स बिल्कुल बंद हो गया, चार महीने तक ताला लगा रहा और मूवमेंट भी बहुत ही कम हुआ। अब ऐसे में हमने बहुत सारे विदेशी फाइनेंसिंग कंपनीज को हमने उनसे लोन लेने की कोशिश की, लेकिन उनका इतना ज़्यादा, उनका जो उनकी जो शर्तें इतनी कड़ी थी कि हमने उससे बैकआउट कर दिया। अब दूसरी चीज़ उन्होंने कहा कि हमने और भी इन्वेस्टमेंट कर दिया, उनके पास बेंगलोर का भी एयरपोर्ट है, तो वो एयरपोर्ट जो है वो कहा कि भाई हमें पैसे की कमी हो गई, तो हमने अडानी जी से बात की और अडानी के साथ हमने बातचीत करके इस डील को मैंने फाइनल किया। मतलब पूरी चीज आपने जो कही वो गलत हो गया। अब इसका दूसरा पहलू समझ लीजिए कि कोई भी, ये कोई परचून की दुकान नहीं है कि आप जैसे सामान खरीदने जाते हो या मॉल में कहीं जाते हो, सामान खरीद लिया, टैग प्राइस दे दिया और पैसे ट्रांसफर किया और सामान लेके चल दिए। ये एयरपोर्ट का मसला है, इसमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है। अगर कोई इन्वेस्टर ऑलरेडी इन्वेस्ट करके उसको ऑपरेट कर रहा है, उसको किसी को ट्रांसफर करना है तो there has to be three level of clearance, तीन जगह से क्लियरेंस चाहिए। वो क्लियरेंस कौन देगा? तो एक क्लियरेंस जो है वो कानून के मुताबिक केंद्र सरकार देगी, दूसरा स्टेट गवर्नमेंट देगी और तीसरा सिडको। और ये जो सिडको भी जो है वो दरअसल सीधे डायरेक्टली महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर को रिपोर्ट करती है। अब राहुल गांधी इस चीज का जवाब देंगे कि अगर सब कुछ फेवरेटिज्म से हो रहा है, आप फेवरेटिज्म किस हिसाब से आपने किया कि ये जो तीन क्लियरेंसेस जो अडानी को मिले, एक तो केंद्र सरकार से जिसके ऊपर आप आरोप लगा रहे हो, महाराष्ट्र की सरकार उस समय, ये मार्च 2021 की बात है, उस वक्त तो महाराष्ट्र में एमवीए की सरकार थी, कांग्रेस पार्टी की सरकार थी, उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री थे, तो आपने क्यों फेवर किया? अब आप देखिए, राहुल गांधी पता नहीं किस तरीके से, किस हिसाब से आपको अडानी, अंबानी, मोदी को घेरना है, आप झूठ का सहारा ले लेंगे। और ये भी आप इस, मुझे तो समझ में नहीं आता कि कोई आदमी राजनीतिक तौर पे इतना बड़ा मूर्ख भी हो सकता है कि आप इतना बड़ा आरोप लोकसभा में सीधे प्रधानमंत्री पर लगा रहे हो और आपने अपना होमवर्क ठीक से नहीं किया कर रखा है। अब क्लियरेंस कहां से मिला? तो एमवीए सरकार से। उद्धव ठाकरे जी के ऊपर भी आरोप लगा रहे हो क्या? तुम भी तो उसमें थे, कांग्रेस पार्टी भी थी। और इधर फेवरेटिज्म हो रहा है, तो आपने किस आधार पे उसे क्लियरेंस दिया, कितने पैसे खाए, घूस खाया, क्या किया, किस वजह से अडानी को आपने ट्रांसफर किया? दूसरा सिडको, सिडको का तो डायरेक्टली मुख्यमंत्री उसको देखते हैं, मतलब दो दो क्लियरेंसेस कहां से? कांग्रेस के अलायंस सरकार के जरिए अडानी को दिया गया। और आपके पास ये गट्स कि आप लोकसभा के अंदर ये आरोप लगा रहे हो, कंपनी का नाम ले रहे हो, कंपनी ने भी कहा कि राहुल गांधी झूठ बोल रहा है, और जो तथ्यात्मक चीजें सामने आ रही है उसमें भी राहुल गांधी का झूठ पकड़ा जा रहा है। तो झूठ पकड़ी गई तो ये भाग खड़े हुए।
लेकिन बार बार सवाल ये खड़े हो रहे हैं कि कल जिस तरह से राहुल गांधी ने आरोप लगाए बिना तथ्यों के, उनको तथ्य तो आज सामने रखने चाहिए थे ना।
देखिए, ये मैं कह दूं कि भाई मुझे राहुल गांधी ये जवाब दें कि आप लंदन में जाकर के कौन सा काम कर रहे थे, हम कुछ आए बाएं साएं आरोप लगा दें, जवाब दे, देंगे वो या इग्नोर किया जाएगा। लेकिन दिक्कत क्या है कि ये आदमी बिना सिर पैर की बात करता है। आपने पूछ डाला क्या कि कितनी बार हवाई जहाज पे आप बैठे? भाई ये सवाल का जवाब आप दो कि मम, कि सोनिया गांधी और तुम कितनी बार स्विट्जरलैंड गए अंबानी के प्राइवेट प्लेन से? स्विट्जरलैंड जाना और आना वापस, क्या काम करने के लिए वहां जाते थे आप? हम्म, क्योंकि सुब्रमण्यम स्वामी तो कहते हैं कि भाई इनके पास इटली का भी पासपोर्ट है और हिंदुस्तान का भी पासपोर्ट है, और इटली और स्विट्जरलैंड का जो पासपोर्ट होता है उसमें डुअल सिटीजनशिप का सिस्टम है। इटालियन नेशनल को कोई वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं है, वो दिखाएगा और जाएगा, कहीं उसको रजिस्टर करने की भी आवश्यकता नहीं है। तो कौन सा गुल खिलाने के लिए आप इटालियन पासपोर्ट के साथ स्विट्जरलैंड जाते थे और एक दिन में वापस आ जाते थे? वो पाँच सात घंटे कौन से बैंक में जाते थे, क्या कारोबार करते थे, इसका जवाब कोई देगा?
और कल राहुल गांधी लगता है कि रॉबर्ट वाड्रा और अडानी की भी तस्वीरें संसद के अंदर ले जाना भूल गए।
अरे भाई अभी अडानी की तो तस्वीरें कांग्रेस पार्टी के किस बड़े लोगों के साथ नहीं है। भाई इस देश में 22 ऐसे राज्य हैं जहां पे अडानी काम कर रहे हैं। अडानी ने अपनी शुरुआत रा, राजीव गांधी के साथ शुरू की, तो उस वक्त उस वक्त के बाद से इस देश में कांग्रेस के दो दो प्राइम मिनिस्टर हुए। अर्ली नाइन्टीज में नरसिम्हा राव हुए, फिर ये 10 साल सोनिया गांधी के अंडर मनमोहन सिंह रहे। उस समय सारे ठेका मिला, जितनी कंपनियां जो खुली है उसमें बहत्तर पचहत्तर फीसदी कंपनी जो है, जितना भी उनका अंपायर है वो कांग्रेस के रिजीम में पनपा। तो ये सारी चीजें मुझे लगता है कि ये वामपंथियों के चक्कर में फंस के राहुल गांधी का दिमाग जो है वो डिरेल हो गया है। ये पॉलिटिक्स करना ये भूल चुके हैं। और मैं आपको बताऊं अंदरूनी बात, कांग्रेस के जो वरिष्ठ लीडर हैं वो ये कह रहे हैं कि ये आदमी खुद जाएगा और कांग्रेस पार्टी को भी ले डूबेगा। इसे जरा सा भी अब देखिए, इंदिरा गांधी के साथ अंबानी सीनियर धीरू भाई अंबानी जी की तस्वीर निकल रही है, भोज खा रहे हैं साथ में। अब वो कहानी, किताब, वो सारे दस्तावेज बाहर आने लग जाए और ये बताया जाने लग जाए कि कांग्रेस पार्टी जो पहले चलती थी तो पहले बिरला साहब को, उसके बाद फिर अंबानी जी को, वो बजट में क्या आने वाला है वो पहले ही उनके टेबल पे पहुंच जाता था, तब इन कहाँ मुंह दिखाने लायक बचेंगे। भाई देखिए, देश में जितनी भी गंदगी है उसकी जननी कांग्रेस पार्टी है, और चोरी करने में, घोटाला करने में देश
तो बीजेपी पूछ रही है कि बोफोर्स घोटाला हो या नेशनल हेराल्ड का मामला, इस पे क्यों नहीं जवाब दे रहे हैं?
उसमें उसमें कोई जीपी जेपीसी नहीं होगा। और ये राहुल गांधी तो उस समय पार्लियामेंट में थे, जब यूपीए की जो पहली सरकार आई तो मामा कतरोची, जो सोनिया गांधी के बहुत ही क्लोज इटालियन दलाल, जिसकी वजह से जिसने पूरा फैसिलिटेट किया बोफोर्स घोटाले में, जिसमें राजीव गांधी का भी नाम आ गया कि पैसे किस तरह से खाए गए। अब वो चौंसठ करोड़ रुपए उस जमाने में बहुत होता था, तो वो उस केस में सीबीआई ने तो राहुल गांधी के मामा जी के बैंक अकाउंट को फ्रीज कर दिया था। ये सन्यासी और तपस्वी की पार्टी, ये चोरों की पार्टी, इन लोगों ने सरकार बनाते ही पहला काम सोनिया गांधी ने क्या किया? सोनिया गांधी ने पहला काम ये किया कि जो स्विट्जरलैंड, स्वीडन के अंदर जितने भी उसके बैंक अकाउंट जिसके ऊपर फ्रीज करके रखा हुआ था, उन बैंक अकाउंट को डिफ्रीज कर दिया। मतलब कि जो पैसा फंसा हुआ था कतरोची उसको उठा कर लेकर के चल दिया, और तमाम इधर के जो केसेस जो थे वो सब खत्म, कतरोची छूट के निकल गया। ये बोफोर्स का इतना बवाल होता रहा और वो इसलिए बच के चला गया क्योंकि वो राहुल गांधी का मामा। तो ये तो जवाब तो कांग्रेस पार्टी को देना चाहिए। और मुझे लग रहा है कि बेचारे कांग्रेसी इस राहुल गांधी के चक्कर में फंस गए हैं, रोज उनकी बेइज्जती हो रही है, बाकी लोग तो हट गए। अब देखिए ममता बनर्जी की पार्टी अडानी के मामले पे बिल्कुल साइलेंट हो गई है, हट गई है।
कहीं आरोप लगाना राहुल गांधी को महंगा ना पड़ जाए।
बिल्कुल महंगा पड़ रहा है इसलिए क्योंकि अब तो दो घंटे के बाद अब प्रधानमंत्री मोदी का हमला होने वाला है। अभी तो बीजेपी के छोटे-छोटे प्लेयर्स ही आकर के मैदान को जो है जीत के चले गए, अभी चैंपियन का उतरना बाकी है। तो हम लोग को इंतजार करना चाहिए कि प्रधानमंत्री जब चार बजे के आसपास जब वो जवाब देंगे तो वो क्या कहते हैं।
जी धन्यवाद अपडेट के लिए। तो चाहे राज्यसभा हो या लोकसभा, दोनों ही सदनों में जबरदस्त हंगामा हो रहा है। कांग्रेस कई बड़े-बड़े आरोप लगा रही है। कल जिस तरह से राहुल गांधी ने अडानी मामले को लेकर मोदी सरकार को घेरा था, उसको लेकर बीजेपी का कहना है कि किस तथ्य के आधार पर राहुल गांधी ने इस तरह के आरोप लगाए, सबूत दिखाए, पर आज राहुल गांधी बहस करने के बजाय संसद से भाग खड़े हुए नजर आए हैं। इस बड़ी खबर पर मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital TV.